आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। पाकिस्तान के नेताओं ने देश को कब्रिस्तान समझ लिया है, गुस्से में बिफर पड़ी पाकिस्तानी आवाम। जी हाँ, पाकिस्तान इस वक्त अपनी आर्थिक और राजनीतिक मुद्दों में उलझा हुआ है। वहीं उनका हमसाया मुल्क भारत कामयाबियों की नई ऊंचाइयां छू रहा है। इस बीच हरदीप सिंह निज्जर की हत्या मामले में भारत की ओर से कनाडा को दिए गए जवाब पर एक पाकिस्तानी यूट्यूबर ने आवाम से सवाल जवाब किया। पाकिस्तानी यूट्यूबर ने पूछा कि आज के दौर में भारत जिस तरह कनाडा से आंखों में आंखें डालकर बात कर रहा है, क्या हम यानी पाकिस्तान उस तरह से किसी भी मुल्क से बात करने की स्थिति में है? इस पर पाकिस्तानी आवाम ने कहा, पाकिस्तान एक आज़ाद मुल्क है, लेकिन यहाँ पर जो नेता है वो आज़ाद नहीं है। यहाँ के नेता को देश से कोई लेना देना नहीं है। इन लोगों ने देश को कब्रिस्तान समझ लिया है। जब भी पाकि जब भी किसी रिश्तेदारों की मौत होती है तो उन्हें दफनाने के लिए पाकिस्तान आ जाते हैं और सारी अय्याशी मुल्क के बाहर करते हैं। हुक हुक्मरानों के रवैये से खफा पाकिस्तान आवाम अपने हुक्मरानों के रवैये से एकदम खफा दिखी। जी हाँ, उन्होंने कहा कि उनके हुक्मरानों का देश से कोई नाता नहीं है, वो सिर्फ अपने से मतलब रखते हैं, वो पैसा जमा करने पर विश्वास रखते हैं। पाकिस्तानी आवाम ने देश के पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ पर हमला करते हुए कहा कि उनका नाम पनामा पेपर्स में आ गया है, जिसके अरबों डॉलर के घोटाले का पता चला है। आईएमएफ के चंगुल से बच जाएंगे। पाकिस्तान में लगातार बढ़ते पेट्रोल और रोजमर्रा की चीज़ों को लेकर धरना प्रदर्शन हो रहे। इसी दौरान प्रदर्शन में स्थानीय नेता ने कहा, हमें ऐसा काम करना है कि हम लोग आईएमएफ के चंगुल से बच जाएंगे। हालांकि अभी हम आईएमएफ के गुलाम हैं, वो जिस तरह के पॉलिसी बनाते हैं वैसा ही हम करते हैं। कनाडा फिर हुआ बेनकाब। ट्रूडो और जेलेंस्की की मौजूदगी में संसद में हिटलर के लिए लड़ने वाले सैनिकों का हुआ सम्मान। जी हाँ, खालिस्तानी समर्थक आतंकी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या को लेकर भारत का सवाल खड़ा करने वाले कनाडा खुद एक ही बार फिर सवाल के कटघरे में खड़ा हो चुका है। दरअसल इस बार कनाडा में तानाशाह एडोल्फ हिटलर की सेना में शामिल अट्ठानवे वर्षीय यारोस्लाव हुंका एक नाजी और एक युद्ध अपराधी का सम्मान किया है। कनाडा की संसद ने माजी नाजी समर्थन सैनिक की सम्मान के सांसदों ने खड़े होकर ताली बजाई और इसे सम्मान दिया। इस घटना के समय यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की और कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो भी वहां मौजूद थे। जी हाँ, यरोस्लाव हुंका की फ़ाइल फ़ोटो। जी हाँ, नाजी समर्थक को मिला कनाडा की संसद में सम्मान। कनाडा की संसद में ये जानकारी दी गई कि दूसरे विश्व युद्ध में हिस्सा लेने वाले थे सैनिक रूस के खिलाफ लड़ा था, जिसके बाद कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो और यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की ने खड़े होकर उसके सम्मान में ताल तालियाँ बजाई। आप ये वीडियो भी देख सकते हैं। जी हाँ, यरोस्लाव ढुंका को यूक्रेन के नायक के रूप में कनाडा के संसद में प्रस्तुत किया गया। हालाँकि कनाडा यहूदी मानवाधिकारी समूह के जरिए ये जानकारी दी गई है कि यरोस्लाव हुंका ने यहूदी समुदाय के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी। ये जानकारी सामने आने के बाद कनाडा के हाउस ऑफ कॉमन्स से के स्पीकर ने कनाडाई संसद के समक्ष माफी मांग ली है। मुझे अपने फैसले पर हो रहा पछतावा। जी हाँ, वोलोदिमीर जेलेंस्की, वही यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की ने भी कहा है कि जब यारोस्लाव हुंका की पूरी जानकारी मिली तो मुझे भी अपने फैसलों पर पछतावा हो रहा है। इस मामले को लेकर यहूदी समुदाय पर एक तरफा जहां यूक्रेन और कनाडा को घेरते घेर सकते हैं, वहीं वैश्विक पटल पर कनाडा की भी काफी बेइज्जती हो रही है। पंजाब में आतंकी साजिश रच रहे ये खालिस्तानी आतंकी, एजेंसी ने किया अलर्ट, डोजियर में पूरी डिटेल्स। जी हाँ, भारत की एजेंसियों ने कनाडा को कई बार खुफिया जानकारी के आधार पर खालिस्तानियों की जानकारी दी, लेकिन उधर से इन आतंकियों को लेकर नरम रवैया ही जारी रहा। 2014 के बाद भी भारतीय सुरक्षा एजेंसियों ने ओटावा के सक्षमों को जानकारी दी थी, लेकिन तब उधर से कहा गया था कि भारत और कनाडा की खुफिया एजेंसियों के बीच कोई ऐसा समझौता नहीं है जिसके मुताबिक उनकी रिपोर्ट्स को सबूत के तौर पर माना जाए। इसके बाद साल 2020 में M F B I R C M P protocol के तहत भारतीय जांच एजेंसी एन आई ए ने मऊ एम ओ यू पर साइन किया। बावजूद इसके जस्टिन ट्रूडो के सरकार वोट बैंक पॉलिटिक्स के लिए खालिस्तानियों को सुरक्षा देती रही। अब एनएआई ने कनाडा में रहने वाले खालिस्तानी आतंकियों का डोजियर पेश किया है। इससे ऐसे आतंकियों के बारे में भी पूरी जानकारी दी गई है जो कि कनाडा में रहकर भारत में आतंकी साजिश रचते रहे हैं। इसमें इंटरनेशनल सिख यूथ फेडरेशन यानी I S Y F और खालिस्तानी लिबरेशन फोर्स यानी के एल एफ के खालिस्तान समर्थक उग्रवादियों का भी जिक्र किया गया है। इसी तरह की दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराएगी आपका रूबरू। तब तक के देखते रहिए एमएनएस न्यूज़ नेटवर्क। मेरे साथ ये निरशन अंसारी के साथ नमस्कार।
ये है MNS न्यूज़ नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।